दोस्तों जब आप YouTube पर वीडियो अप्लोड करते हैं तो आपको एक एज रेस्टिक्शन का सेक्शन देखने को मिलता है आप से YouTube आपकी ओडियन्स सेलेक्ट करने बोलता है आपके सामने दो आपसंस ओपन हो जाते हैं जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे होंगे अब यहां पर आपको किस ओप्सन को चूज करना चाहिए कौन सा आपके लिए बेश्ट है जहां के आपको जो दो आप्सन देखने को मिल रहे हैं जास इस मेट फॉर किट्स और नोट इस नॉट मेट फॉर किट्स इन दोनों का मतलब क्या है यह जानना हर एक यूटूबर के यह बहुत ही जादा जरूरी है तो वीडियो में तक बने रहे है यह बहुत ही छोटा सा वीडियो है यह जल्दी में है तो आपको तो यहां पर फिर से दो ओपसन देखने को मिलेंगे तो आप फिर से यहां पर No, don't restrict my video to viewers over 18 कर देना है यदि आप जल्दी में हैं तो आप यहां तक देख कर जा सकते हैं लेकिन आपको यही option क्यों choose करना है यह जानने के लिए बज़े है वीडियो तो इन तक देखना पड़ेगा तो चली में आपको बताता हूँ कि यहां पर जो आपको दो options मिलते हैं Yes, it's made for kids और No, it's not made for kids का फंटा क्या है तो दोस्तो जब भी आप YouTube पर किसी भी वीडियो को upload करेंगे और यह जो आप फर्स्ट वाले option को choose कर लेते हैं Yes, it's made for kids को तो क्या होगा आपका जो वीडियो होगा उसके जो viewers होगे जो main viewers होगे वो सिर्फ बच्चे होगे क्योंकि आपने यहां पर select किया है Yes, it's made for kids और जो आपका वीडियो होगा उसकी जो reach होगी वो ज्यादा लोगों तक नहीं होगी आपके वीडियो की reach सिर्फ बच्चों तक होगी जिसकी भी age 18 से कम होगी उन तक ही आपका वीडियो पहुच पाएगा यदि आप बच्चों को target करके ही वीडियो बनाते हैं या फिर आप बच्चों के लिए ही वीडियो बनाते हैं तो आप yes it's made for kids को choose कर सकते हैं बट यदि आप मेरी माने यदि आप बच्चों के लिए भी वीडियो बना रहे हैं तो आप यहाँ पे no it's not made for kids को choose कीजी वो क्यों तो वो इसलिए अब आप मुझे खुद बताइए कि कितने बच्चों के पास mobile है कितने बच्चे mobile चलाते है आजकल सभी बच्चों के पास है बट एक limited number होगा यदि आप compare करेंगे बड़ो से तो यदि आप yes it's made for kids कर देंगे तो सिर्फ उन बच्चों तक ही आपका वीडियो पहुच पाएगा और आपके पास limited views आएगे यदि आप यहाँ पे no it's not made for kids करेंगे तो आपका जो वीडियो होगा वो बच्चों तक तो जाएगा ही जाएगा बड़ों तक भी जाएगा मतलब कि आपके वीडियो की reach बहुत जादा होगी views बहुत जादा आएगे तो इसलिए बेटर है अब आपको यहाँ पे किस option को चूज करना है तो यदि आप यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे सेकेंड आप्सन को चूज करेंगे तो क्या होगा सिर्फ 18 प्लस एज वाला ही बंदा देख पाएगा जिसकी भी एज 18 साल से जादा होगी वही आपके वीडियो को देख पाएगा जिदि आप यहाँ पे सेकेंड आप्सन को चूज करेंगे तो क्या होगा आपका वीडियो 18 प्लस और 18 माइनस मतलब यह कि 18 से कम और 18 से जादा जिसकी भी एज होगी सभी लोग देख पाएगे अब आप खुद बताइए कि आप यह चाहते हैं कि आपका वीडियो 18 से जो कम होगा वो नहीं देख पाएगा तो आप फर्स्ट वाले को चूज कर सकते हैं यदि आप चाहते हैं कि मेरा जो वीडियो है वो सभी देखें बच्चे बुड़े जो भी हो सभी देखें तो आप क्या करिए तो इस प्रकार से आप लोग एज रेस्टिक्शन को लगा सकते हैं नहीं लगा सकते हैं आप पे डिपेंड करता है कि आप क्या चूज करते हैं मैंने आपको बता दिया है मैंने आपको सारा कुछ किलियर कर दिया है यदि आपने यहां तक इस वाले वीडियो को देखा हैं तो आप यूटूब को लेके बहुत ही ज्यादा सिरियस है तो इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब तो करी लीजिएगा वीडियो को लाइक कीज़ेगा दोस्तों के लाइक कीज़ेगा को दोस्तों को फिर्मेल मेलते हैं भूँ जल देखने वीडियो के साथ जहिन बंदेमातरम